आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए क्वेश्चन हमारे पास है कि डेविसन जर्मर के प्रयोग में विवर्तित तरंगें होती हैं तो वो क्या होती हैं? क्या वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? क्या वो एक्स किरणें होती हैं? क्या वो फोटॉन्स होते हैं या प्रोटॉन होते हैं? ठीक है तो इसे समझने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि सन 1927 ईस्वी पर डेविसन और एच एल जर्मर नामक दो वैज्ञानिकों ने इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति का अध्ययन किया। तो इलेक्ट्रॉन्स जो होते थे कि उनकी प्रकृति किस प्रकार की होगी तो उन्होंने ये बताया कि इलेक्ट्रॉन्स की प्रकृति तरंग प्रकृति होती है और इलेक्ट्रॉन के लिए उनकी तरंग प्रकृति का, तरंग प्रकृति का अपने प्रयोग डेविसन और जर्मर प्रयोग में का प्रायोगिक, ठीक है। अब इसके कार्यविधि हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। जहाँ प्रयोग को समझाने के लिए हम ये बताते हैं, सबसे पहले तो ये जो लाल हिस्सा हमें दिख रहा है वो फिलामेंट के लिए आ, वो हिस्सा है, ठीक है। इसे एफ से प्रदर्शित किया गया, फिलामेंट कहा गया, जिस होता है टंगस्टन, मतलब वो टंगस्टन से बना होता है, ठीक है। तो टीजी हमने कह दिया कि वो टीजी टंगस्टन पदार्थ का बना हुआ होता है, एक तंतु होता है। अब देखिए इसे किसी हम कह सकते हैं कि कम तीव्रता वाले बैटरी की सहायता से जोड़ दिया जाता है, ठीक है, जिससे कि क्या होगा, वो बैटरी से धारा प्रवाहित करती है, जिससे कि इसके तंतु में जो उष्मीय रूप से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन शुरू हो जाता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होगा तो ये जुड़ी हुई है एक बेलनाकार खोखली संरचना से, ठीक है, जिसे हम कह देते हैं कैथोड। तो ये हमारे लिए कैथोड बना, ठीक है। और इस तरह से इसके सामने रखा हुआ है एनोड। एनोड जो है वो बैटरी से, ठीक, जो एक्सेलरेटिंग एनोड यहाँ पर कहा गया है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये किसी ऐसे बैटरी से जुड़ी हुई है जिसकी क्षमता कहीं ज्यादा है, ठीक। तो इस तरह से जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से उत्सर्जित होंगे, वो अक्षीय रूप में इन खोखले बेलन वाली जो अक्ष पर छिद्रित होती हैं वहां से निकल करके कहाँ पर जा रही हैं, टारगेट या लक्ष्य पर, जो निकल के धातु का बना होता है, इसे हम बोलते हैं लक्ष्य। अब देखिए इस पर इलेक्ट्रॉन जब आपतित होती हैं तो आपतित होने के बाद इनका यहाँ पर होता है विवर्तन। इसका मतलब है कि किसी भी अलग-अलग कोण पर ये विवर्तित होती हैं और फैल जाती हैं। फैलते हुए अब इनका जो संपर्क है वो किससे किया जाता है, मूवेबल डिटेक्टर, या इसे हम कहते हैं ससुंचक। अब ये जो ससुंचक यहाँ पर मौजूद हैं, इसे एक वृत्तीय पैमाने पर घुमाया जाता है। तो वृत्तीय पैमाना देखिए उसके नीचे ही यहाँ पर है, वृत्तीय पैमाने पर घूम रहा है, जिसमें पैमाना बना हुआ है और उसके अनुसार यहाँ पर विवर्तन की तीव्रता को मापा जा सकता है कि वो कितनी विवर्तित हो रही है, अधिकतम रूप से या न्यूनतम रूप से, ठीक है। और इसके साथ जुड़ा होता है एक गैल्वेनोमीटर, ठीक है, जो धारा मापी का या धारा का प्रवाह बताता है कि धारा की तीव्रता कितनी है यहाँ पर केवल, ठीक। तो ये पूरी एक प्रक्रिया जो होती है वो डेविसन जर्मर का प्रयोग कहलाती है, जिसमें से इलेक्ट्रॉनों की तरंग प्रकृति का प्रायोगिक प्रदर्शन किया गया था। तो ये किससे संबंधित होता है, तो डेविसन जर्मर के प्रयोग में विवर्तित तरंगें क्या होती हैं, वो होते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो option number A is a correct answer.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।